वीवो के बॉक्सेस आमको एक ही तरह को देखने को मिलते हैं प्लेन बाइट कलर की बॉक्स दोड़ता है फों का पिच्चर यहां निखा है वीवो और नीचे लिखा है वाई 83 और उसकी नीचे लिखा है और फूल जू डिस्प्लेइग कि यहां पर आपको मिलने वाला है नौ प्रिया में यह फोन एकी वरिंट में लॉज हुआ है चार्वी विराम बत्रीजिव इस्टोरेश के साथ में जिसका प्राइस रखा गया है 14,990 रुपाया तो यह है बॉक्स का करते हैं इसको बैक साइट की तरफ तो यहां पर मेंचन है पुदकी हाइलाइट पीचर जैसे बहुत खड़ेते हैं बॉक्स को अंबॉक्स और देखे हैं कि इस फोन का지ocris को में कैसका देरें हूं मिलता है एक बॉक्स को बॉक्स के नएक है यह फोन जोगे आमारा पास अभ US व्यालेबल है व्लैक कलर ने हैं चलंटे हैं इसको इंवर वाइटी त्री के सार्थ में सबसे वहला में देखने को मलता है को एक स्टार्ट गाइड और वरंटी कार्ड इसके बाद है एक से में जब टूल एक अच्छी कॉलिटी का ट्रांसपरेंट बेक्ट कवर्ट एक यह फोन जो कि वीवो के सारे बॉक्सेस में हमको सेंग ही देखन को मिल रहा है और यहां पर डिजाइन इसली काफी अच्छा लग रहा है क्योंकि यह आपको देखने को मिलता है स्कॉर से बाइक साइड की तो यहां पर ग्लास फिनिश नहीं है यह ऐसा ही ग्लॉसे पनेश है जो कि हम देख चुके हैं वीवो के वी नाइन में वैसे ही यहा लिए को चली जब रहे हैं सबसे बहुंद सकते हैं यहां पर देखने को मिलेगी नौब है यह प्रॉंड इस तक आपको देखने को नहीं रहा है चोटा से स्पीकर साइड एंट में जया गया है और इस तरव आपको मिल जाए फ्रंट का शुकी है 8 में निच्छ तरह आपको कोई भी की देखने को नहीं मिलेगा कि भी साही ही की साथ को देखने को मिलेंगे on screen right side में आपको देखने को मिलता है volume up down की और power की इसके नीचे की दिया गया है और left side आपको देखने को मिल जाएगा sim tray जहां पर लगा सकते हैं तो sim card और साथ में memory card का option भी दिया गया है तो एक dedicated micro SD card slot यहां पर आपको देखने को मिल रहा है नीचे की दिया गया है charging port उसके साइड में है primary mic और side में दिया गया है 3.5 jack और इस तरह आपको side में मिलता है किस speaker करते हैं इसके back side में तो यहां पर हमें देखने को मिल रहा है rear camera 13 megapixel का side में दिया क्या है LED flash नीचे की तरह आपको finger print sensor पर देखने को मिल जाता है और उसके नीचे है वीवो का branding तो यह है इस phone का physical overview चली कर लेते हैं phone को on और देखते हैं कि इस phone का performance हमें कैसा देखने को मि देख लेते हैं phone के quick specifications यह फोन आपको मिलता है midgeteck के helio p20 chipset के साथ में यहां पर आपको मिलता है चार्ज बीका रेम और 32 प्रस्टोएज बात करें display की तो इस phone में आपको मिलने वाला है notch और अगर हम बात करते हैं camera की तो यहां पर आपको मिलेगा 30 megapixel का rear और 8 megapixel का front camera 3260 mh बैटरी जा गया है और security इस phone में आपको fingerprint sensor और face unlock दोनों ही देखने को मिल जाएंगे दो आप देख सकते हैं phone हो चुका है on और यह है वीवो के touch OS पे जोगी वीवो का खुद का UI है जहां पर आपको कोई भी app tray देखने को नहीं मिलता है और आप बहुत अधर इसको कस्माइज नहीं कर सकते हैं और अगर आपको app tray या फिर ऐसा कुछ चाहिए तो आपको कोई नों कोई launcher इसमें use करना होगा बात करें इस phone की display की तो इस phone अच्छे दे रहा है क्योंकि यहां पर आपको देखने को मलता है फुल वीवो डिस्प्लेइग और वह भी आता है नौज के साथ में तो ये काफी अच्छी बात है कि हमें कम प्राइस में भी नौज दिस्प्लेवाले फोन देखने को मिल रहे हैं आप देख सकते हैं इस वी देखा है मॉडल नंबर जो की है वीवो 1802 इसके बाद देखा है आई में नंबर उसके बाद लिखा है अंड्रोइट का वर्जन जो की है अंड्रोइट का 8.1 औरियो आपको आउट ऑब बॉक्स देखने को मिल रहा है बात करें सेक्योर्टी पैस की तो यह दिया गया है और यहां पर आप देख सकते हैं पंटच ओस का 4.0 वर्जन और नीकी कुछ इंप्रमिशन आप और भी देख सकते हैं बात करें फोन के स्टोरिज की तो आपको बदा दें यह फोन आप मिलता है 32GB स्टोरिज के सार्थ में जहां पर फर्स्ट टाइम स्पेस अवेलबल है 21.10 0GB का means almost 11GB का data already used है लेकिन इस फोन में अच्छी बाद यह है कि आप दो SIM card के साथ में memory card भी लगा सकते हैं जहां पर आपको देखने को मिल जाते हैं चलते हैं इस फोन की security की तरफ तो इस फोन में आपको security के लिए fingerprint sensor और face unlock दोनों ही देखने को मिल जाते हैं चलिए मैं दोनों रिजिसर्टर लेता हूँ अपने face और finger से और देखते हैं कि इसका performance हमें कैसा देखने को मिलता है तो यह हो गया है मेरे face और finger print से register चलिए देख लेते हैं इसका performance कैसा है तो पहले चलते हैं fingerprint sensor की तरफ तो मैं करता हूँ इसको touch और यह unlock हो गया काफी fast है performance आप देख सकते हैं सिर्फ touch करने की दिरी है और यह unlock हो जाता है चलिए आप देखते हैं face unlock कैसा काम करता है तो अभी यह है इस side और मैं लेके आता हूँ इस अपने face की तरफ यह unlock हो गया आप देख सकते हैं इसका performance काफी fast है और face को detect करते ही यह unlock हो रहा है और आपने देखा है ओपो और वीवो में face unlock और finger print sensor बहुत ही fast काम करते हैं और ऐस इस फोन के साथ में आपको देखने को मिल रहा है चलते हैं इस फोन की camera performance के तरफ आपको बदा दें इस फोन में आपको मिलता है सिंगल रियर कैमरा जोगी है 13 Megapixel का और 8 Megapixel का front camera यहां पे dual rear camera setup का train है तो वीवो को कम से इस फोन में dual rear camera देना चाहिए था लेकिन इस फोन में ने लिए हैं इसके rear or front camera से rear camera के images काफी अच्छी देखने को मिल रही है और वैसा ही यहां पे भी देखने को मिल रहा है अब करें फोन में इस फोन में आपको सारे बेसिक सेंसर देखने को मिल जाते हैं जैसे कि आप यहां पे दिख सकते हैं एक्सेलिटर सेंसर, Magnetic, Charoscope, Light Sensor, Approximately Sensor, Vivity Sensor इस आलमोस्ट सारे संसर का सपोर्ट देखने को मिल रहा है और यह हमने पहले भी दिखा है कि Vivo और Oco अपने सारे फोन में आलमोस्ट संसर का सपोर्ट देते हैं बात करें फोन की परफॉर्मेंस की तो आपको बरदा दें उनकी प्रोसेजर अफिलेट ठीक है लेकिन अगर आप एवी गेमर या फिर मल्टेस की जादा करते हैं तो फिर इस फोन में आपको दिक्करतों का साहना करना पड़ सकता है